Total Vacancy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के माध्यम से BTSC Anm 10709 को लेकर के एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट आप लोग को बताने वाला हूं। जी हां दोस्तों, जो भी हमारी बहनें Anm 10709 में आवेदन किए हैं, आप सभी के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, अब बीटीएससी यानी कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग खुद अपने तरफ से जानकारी देगा कि आगे आने वाले प्रक्रिया क्या होने वाला है और प्रक्रिया कब से शुरुआत हो सकता है। जी हां दोस्तों, आप सही सुन रहे हो। क्या यहां पर मैं बताना चाह रहा हूं, कंप्लीट आप लोग को जानकारी देंगे, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा। साथ में जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, जानकारी को शुरुआत करते हैं और आप सभी को डिटेल्स में जानकारी बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको पता होगा, पहले से भी पता होगा, हमने कई बार बीटीएससी से कांटेक्ट करने की कोशिश किया है, जहां पर कि अभी तक कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं हुआ है। चाहे आप इनके बीटीएससी के ऑफिशियली जीमेल आईडी पर यहां पर मेल कीजिए, लेकिन कोई भी अपडेट नहीं जारी किया गया कि सर यहां पर Anm 10709 का अगला प्रक्रिया क्या होने वाला है, क्योंकि जो स्वास्थ्य विभाग का सूचना था वो करीबन 12 तारीख का ही था। तो आप कह सकते हो कि एक महीने होने को आ चुके हैं, पर अभी तक कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया है। अब क्या इसका सच्चाई है वो भी आपको भी सोचना पड़ेगा। तो इसी कारण से दोस्तों मैंने यहां पर आप सभी के लिए बीटीएससी के ऊपर आरटीआई फाइल किया है। आरटीआई का मतलब क्या होता है, क्या इससे क्या होगा, कंप्लीट आप लोग को समझाएंगे। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, आरटीआई जो कि आप कह सकते हो भारत सरकार का एक नियम है, जिसके तहत अगर कोई भी बहाली या फिर कोई भी चीज़ में अगर स्वास्थ्य विभाग हो, चाहे कोई भी विभाग हो, कोई भी गवर्नमेंट के कामों में कोई दिक्कत हो रहा है, बहुत, बहुत लेट हो रहा है, तो आप उनसे ये मांग कर सकते हो कि क्या अभी प्रक्रिया चल रहा है, कब तक यहाँ पर शुरू हो सकता है, या फिर जो भी आप एक तरीके से कर सकते हो कि एक तरीके से आप उनसे मांग कर सकते हो कोई भी अपडेट के लिए। तो ये एक आरटीआई है जहां पर कि आपको 100% यहां पर उत्तर मिलेगा। सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूं, यहां पर अगर आप आरटीआई फाइल करते हो तो एक महीने के अंडर में यहां पर आपको उसके लिए जानकारी मिलेगा। अगर आप बीटीएससी को मेल करते हो, अब उनका मन यहां पर उसके रिप्लाई देंगे या नहीं देंगे या फिर जो भी, लेकिन जब अगर आप आरटीआई फाइल करते हो तो उसका स्टेटमेंट रहता है पेंडिंग में है, उसके बाद सक्सेसफुल होगा जब वहां पर से आपका रिप्लाई आएगा। अब जैसा कि मैंने जो क्वेश्चन पूछूंगा उसका वहां पर उत्तर के हिसाब से एकदम डिटेल्स भरा उत्तर दिया जाएगा और उसके बाद मेरे जीमेल आईडी पर यहां पर भेज दिया जाएगा। तो ये आपने समझा, इससे कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, घबराने वाली बात नहीं है। आरटीआई सभी लोगों के लिए होता है, सभी लोग आपको पता होगा हमारे संविधान में ही राइट टू इक्वालिटी है, तो यहां पर आप कह सकते हो इसका आरटीआई का ही फुल फॉर्म होता है दोस्तों, राइट टू इंफॉर्मेशन, यानी कि हमें इंफॉर्मेशन जानने की चाह है। मतलब कि अगर आप चाहते हो, अब अगर आपने भर्ती में आवेदन किया तो आप भी जो कि चाह सकते हो कि क्या प्रक्रिया चल रहा है और आगे आने वाला प्रक्रिया क्या हो सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो ये हेल्थ डिपार्टमेंट पे मैंने किया है, जहां पर कि मैंने बताया है बिहार तकनीकी सेवा आयोग के अंतर्गत में जो कि बहाली निकाला गया है, विज्ञापन संख्या 7 2022 जो कि Anm के लिए है, परमानेंट है, जो कि आपको पता होगा का, उसके लिए यहाँ पर मांग किया। आप क्या क्या प्रश्न पूछे हैं ये ध्यान से समझते चलिएगा। सबसे पहले दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप कहीं से भी अगर आप ऑफिशियली जानकारी देखिएगा तो आपको अभी तक ऑफिशियली जानकारी देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि एक लेटर वायरल हुआ है, लेकिन वो ऑफिशियली जो कि वेबसाइट पे अपलोड नहीं किया गया। ये नहीं कर रहा हूँ कि वो फेक है, रियल जो कि लेटर है, लेकिन ऑफिशियली कहीं पर जारी नहीं किया गया। तो अभी तक तो कोई भी ये नहीं कर सकते हैं कि एकदम ज़रूरी Exam ही होगा। तो देखिए सबसे पहले तो मैंने ये बात किया क्योंकि अगला प्रोसेस बीटीएससी का है, वो है Counselling. और Counselling में भी आप कहिए जब Counselling है जो कि बोला जा रहा था कि मार्च के ही एंडिंग से स्टार्ट हो जाएगा, बहुत सारे लोग फिर बोले मई में स्टार्ट हो जाएगा, फिर अप्रैल हुआ, फिर यहाँ पर और औसी करके डेट बढ़ते गए और अभी तक Counselling का शुरुआत नहीं किया गया है। एक ऐसा समय भी आया था जब यहाँ पर आप कह सकते हो ज्ञान भवन में कुर्सी का बंदोबस्त, यहाँ पर टेबल का बंदोबस्त, खाने पीने का बंदोबस्त, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बंदोबस्त होने लगे थे, लेकिन एक बार फिर से प्रक्रिया बहुत ही स्लो हो चुका है। तो यहाँ पर आपको मैं बताना चाहता हूँ, मैंने सबसे पहला प्रश्न यही पूछा है कि सर Counselling कब से शुरुआत हो सकता है, क्योंकि Counselling एक साल हो चुका है भर्ती को, आप लोग भी यहाँ पर पढ़ सकते हो, एक वर्ष होने को आ चुके हैं दस हज़ार सात सौ नौ बहाली में, लेकिन अभी तक Counselling शुरुआत नहीं किया गया। इसके बाद दूसरा प्रश्न जो कि होने वाला है, ये मैंने पूछा है एग्जामिनेशन को लेकर के, क्योंकि आपको पता होगा नया नियमावली तैयार किया गया है, उसके तहत यहाँ पर नई भर्तियों में Exam लिया जाएगा। नई भर्तियों में मैं बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर इस नियम के तहत तो Anm 10709 में अभी होगा क्या, इसके बारे में मैंने पूछा है। क्या इसका मतलब कि अब Anm 10709 में भी Exam होगा? अब इसका कोई उत्तर आता है तो मैं आपको बता दूंगा, हंड्रेड परसेंट उत्तर आएगा, लेकिन समय थोड़ा लगेगा, ये बात को ध्यान दीजिएगा। ये नहीं कि आज मैंने मेल किया तो कल परसों आ जाएगा या फिर एक सप्ताह में आ जाएगा, थोड़ा समय लग सकता है, तो उसके लिए आप लोग को भयभीत नहीं होना है, लेकिन जो भी जानकारी दिया जाएगा ऑफिशियली जानकारी आएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर तीसरा प्रश्न जो कि है वो है, यहाँ पर आप में से कई सारे लोग इसके पक्ष में होंगे, कई सारे लोग विपक्ष में होंगे, लेकिन कोई बात नहीं है, ये मेरा राय है तो मैं अपना यहाँ पर दिया हूँ, तो आप लोग समझ लीजिएगा, जरूरी जरूरी नहीं है कि ये जो कि आपके लिए भी हित लगा लगे। सबसे पहले दोस्तों आपको पता होगा एक चीज़ जरूरी है कि सभी लोग का समय बहुत ज़्यादा व्यर्थ हुआ है। आप ही समझिए, एक साल यहाँ पर नौ जो कि प्रक्रिया चला है, इसमें बीटीएससी ने भी कई सारे काम किए होंगे, फॉर्म छाटे होंगे, पचास हज़ार लोग का फॉर्म छाटना कोई आसान काम नहीं है, वो आपको भी पता है। सभी का डॉक्यूमेंट चेक किया गया होगा, जहां पर कि जिनका एनसीएल नहीं दिया होगा, जिनका एनसीएल में डेट कम होगा, उन लोगों को स्क्रूटनी में हटाया गया होगा, तो बहुत सारे यहाँ पर काम होते हैं बीटीएससी ने किया होगा। अब अचानक से उन्हें कहा जाएगा कि यहाँ पर आपका ये सभी बेकार हो गया, अब आप लोग का Exam होगा, उसके बाद Counselling होगा। तो यहाँ पर उनका काम तो एक तरीके से रह ही गया, क्योंकि अब हो सकता है Exam में वो कैंडिडेट चयन ना हो पाए जो कि कैंडिडेट्स उसमें चयन होने वाले थे, तो एक तरीके से काम तो गड़बड़ा गया। तो यहाँ पर एक एक तरह से प्रक्रिया तो फिर से शुरुआत कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर बीटीएससी से भी निर्देश रहेगा और अभ्यर्थियों के लिए भी ये सही रहेगा कि जो प्रक्रिया चल रही है वही प्रक्रिया को आगे बढ़ाना चाहिए। लेकिन अब देखना ये होगा कि अब क्या यहाँ पर डिसीजन लिया जाता है और क्या यहाँ पर मुझे जानकारी मिलता है। जैसे ही कोई अपडेट आएगा तो आपको बता दिया जाएगा। बाकी यही जानकारी था, यहाँ पर मैं बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर पैसे भी लगते हैं आरटीआई फाइल करने में, वो मैंने पेमेंट किया है। तो यहाँ पर अभी देखिए, अभी तो कोई अपडेट नहीं आएगा, करीबन एक महीने का समय मुझे दिया गया है कि आपका उत्तर मिलेगा। आप देखिए जैसे ही कोई अपडेट आता है आपको बता दिया जाएगा। बाकी अगर आपको जानकारी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना भूलिएगा। मिलते दोस्तों कोई इशू में, तब तक के लिए गुड बाय। बाकी हमेशा के लिए आपके साथ रहूंगा, जैसे ही कोई अपडेट आएगा, कोई भी सूचना आएगा, आपके लिए मैं बताने का पूरा प्रयास करूंगा। तो निश्चित रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते दोस्तों।